Good morning student. Today I am going to teach class 6 science chapter 13 Magnet, Magnet and Magnetism part second. Separating a magnetic substance from a non magnetic substance यानी कि एक अचुंबकीय पदार्थ से चुंबकीय पदार्थ का अलग होना। A magnetic substance can be separated from a non magnetic substance with the help of a magnet यानी कि एक अचुंबकीय पदार्थ से या फिर गैर चुंबकीय पदार्थ से चुंबकीय पदार्थ का हम एक चुंबक के सहायता से अलग कर सकते हैं। To separate a magnetic substance यानी कि एक चुंबकीय पदार्थ को अचुंबकीय पदार्थ से अलग करने की विधि। मटेरियल रिक्वायर्ड है a mixer containing sulphur powder and iron filling, china plates, a bar magnet. यानी कि हमें एक सल्फ़र का पाउडर चाहिए और कुछ आयरन के हमारे छिलन चाहिए, चाइना प्लेट चाहिए और एक आपका बार मैग्नेट चाहिए। प्रोसीड्योर क्या है? Take a mixer containing sulphur powder and iron filling in a china plate, यानी कि एक चाइना प्लेट में हम सल्फ़र का पाउडर लेंगे और लोहे के कुछ छिलन को लेंगे। Move a bar magnet over the mixer, यानी कि उस संपूर्ण मिक्सर पे हम बार मैग्नेट को घुमाएँगे। Iron filling stick to the end of the magnet, तो जो लोहे की छिलन होगी वो मैग्नेट के अंत वाले पार्ट में चिपक जाएँगे। Remove this iron filling from the magnets and collect them separately. Remove this iron filling, यानी कि इस आयरन के छिलन को हम मैग्नेट से अलग कर लेंगे और इसको एक जगह इकट्ठा कर लेंगे। Repeat this until no more iron filling are left behind, यानी कि इस प्रक्रिया को हम करते रहेंगे जब तक कि जो आयरन की फिलिंग है वो छोड़ ना दे उसे। Sulphur powder remain in the plate, तो जो भी सल्फर का पाउडर हमारा बचेगा तो वो प्लेट में केवल सल्फर का पाउडर बचेगा। Note the sulphur being non magnetic substance is not attracted by the magnet. क्यों? क्योंकि जो हमारा सल्फर होता है एक नॉन मैग्नेटिक सबस्टांस है जो हमारे चुंबक को आकर्षित नहीं करता, यानी कि अट्रैक्ट नहीं करता है। नेक्स्ट है पोल्स ऑफ ए मैग्नेट, यानी कि एक चुंबक का ध्रुव। Separate some iron filling on a sheet of paper, यानी कि एक पेपर के टुकड़े पे हम लोहे के छिलन को हम फैला देंगे। Place a magnet over them, और एक चुंबक को उसके ऊपर हम रखेंगे, फिर उसके ऊपर से हम घुमाएँगे। Lift the magnet and observe the number of iron filling attract at the different location on the magnet. तो हम क्या देखेंगे कि चुंबक पे जो लोहे के छिलन है वो क्या होंगे, आपस में चिपक जाएँगे, जैसे कि पिक्चर में दिखाया गया। ये आपका मैग्नेट है और ये हमारे आयरन फिलिंग है जो इसके एंड पॉइंट पे चिपके हुए हैं। The two end of the magnet attract the maximum iron filling, यानी कि जो लोहे का या फिर चुंबक का जो अंत वाला पार्ट है उसमें अधिकतम से लोहे के छिलन चिपके हुए मिलेंगे।
The end of a magnet where maximum iron filling are attract, यानी कि चुंबक के सिरे जहाँ अधिकतम लोहे के जो फिलिंग होंगे वो आकर्षित होता है। The magnetic force is maximum are called poles of the magnet और मैग्नेटिक पोल्स, यानी कि चुंबकीय बल अधिकतम होता है, चुंबक के ध्रुव या चुंबकीय ध्रुव कहलाते हैं। Thus the magnetic force of a magnet is maximum near its end. चुंबक का चुंबकीय बल उसके सिरों के पास अधिकतम होता है एंड और it decrease as we move towards it middle, यानी कि जैसे जैसे हम उसके मध्य की ओर बढ़ते हैं यह घटता रहता है या फिर घटता जाता है। सेकेंड है each magnet has two magnetic poles, प्रत्येक चुंबक में दो चुंबकीय ध्रुव होते हैं। The poles of a magnet are located at its end, चुंबक के ध्रुव इसके सिरे पर स्थित होते हैं। थर्ड है the poles of a magnet occur in pair and can not be separate, चुंबक के जो ध्रुव होते हैं वो जोड़ों में होते हैं जिसको हम सेपरेट या फिर अलग नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपका finding direction with a magnet, यानी कि एक चुंबक की सहायता से दिशा को ज्ञात करना। Magnet were used from earlier time to find the geographical direction, यानी कि पहले के समय में जियोग्राफिकल डायरेक्शन को ज्ञात करने के लिए हम चुंबक का यूज करते थे। How was it done, यानी कि यह कैसे किया जाता था। Can be learn from the activity given below, यानी कि इसको जानने के लिए हमें कुछ क्रियाएँ करनी होगी जिससे हमें पता चला है कि पहले के लोग चुंबक की सहायता से दिशा को कैसे ज्ञात करते थे। To show that a magnet always come to rest in a fix direction. Material required a bar magnet और वुडन स्टोन, यानी कि हमें एक बार मैग्नेट चाहिए और एक हमें लकड़ी का स्टैंड चाहिए। प्रोसीडर क्या होगा, mark one end of a bar magnet from identification, यानी कि बार मैग्नेट के एक सिरे को हम चिन्हित कर लेंगे पहचान के लिए। Suspend it from a wooden stand with the help of a thread, यानी कि एक धागे की सहायता से उस चुंबक को हम क्या कर देंगे, उसे बाँध देंगे या फिर लटका देंगे। Allow it is come to rest, और इसे हम आज्ञा देंगे जब तक यह विराम अवस्था में या फिर आराम की अवस्था में आए। मार्क द डायरेक्शन, तो हम दिशा को मार्क करेंगे। The magnets come to rest on the ground, यानी कि जो चुंबक होगा वो ग्राउंड में रेस्ट की अवस्था में होगा। Now rotate the magnet and observe the direction it come to rest, यानी कि अब हम चुंबक को क्या करेंगे, रोटेट करेंगे, घुमाएँगे और हम उसके रेस्ट के डायरेक्शन को देखेंगे। The magnet always come to rest in same direction, तो जो चुंबक होगा हमेशा सेम डायरेक्शन में रेस्ट करेगा। The direction is found to be north sound south direction, और जो भी डायरेक्शन हम पाएँगे वो क्या हो जाएगा, नॉर्थ और साउथ का डायरेक्शन हमें मिलेगा। The end which point towards the north is called north seeing pole और simply as north pole of the magnet. यानी कि the end यानी कि वह अंत which point towards the north is called, यानी कि वह अंत जो अर्थात जो नॉर्थ वाला मैग्नेट का पार्ट होगा उसको हम बोलते हैं north pole. The other pole pointing toward south, यानी कि जिसको हम साउथ का पॉइंट किए हैं is called south seeing pole और सिंपल में उसको साउथ पोल हम मैग्नेट कह सकते हैं। The poles of any magnet are mark by letter capital N and small, यानी कि इन दोनों को हम मार्क करेंगे, नॉर्थ को हम कैपिटल एन से और साउथ को हम कैपिटल एस से डिनोट करेंगे। कंक्लूजन यानी कि हमें निष्कर्ष क्या मिलेगा, और freely suspend magnet always come to rest in the north south direction, यानी कि स्वतंत्र एक स्वतंत्र रूप से जो चुंबक होता है वो अधिकतर करके नॉर्थ और साउथ डायरेक्शन में ही होता है। The property of a magnet to always point towards north and south has been used to find the geographical direction, यानी कि अब इससे हमें यह पता चलता है कि जो चुंबक होता है वो हमेशा नॉर्थ और साउथ दिशा में ही ठहरता है। इन ओल्डन टाइम यानी कि प्राचीन समय में sailors used this property of magnet to find the direction while on the sea, यानी कि जो नाविक होते थे जब वो समुद्र में होते थे तो इस प्रकार के चुंबक का वो यूज करते थे दिशा को ज्ञात करने के लिए। लेटर बाद में the magnetic compass was develop, यानी कि बाद में जो एक मैग्नेटिक या फिर चुंबकीय कंपास होता है वो विकसित हुआ and was used for finding the direction, जिसका प्रयोग हम बाद में दिशा ज्ञात करने के लिए करने लगे। मैग्नेटिक कंपास यानी कि चुंबकीय कंपास क्या होता है? The magnetic compass is a device that is used by traveller, sailor and navigator to find the direction, यानी कि मैग्नेटिक कंपास वह यंत्र होता है या फिर एक प्रकार का ऐसा यंत्र होता है जिसका उपयोग ट्रैवलर यानी कि कोई यात्री कर सकता है, सेलर एंड नेविगेटर यानी कि कोई भी नाविक कर सकता है, टू फाइंड द डायरेक्शन यानी कि दिशा को ज्ञात करने के लिए। Magnetic compass consist of a flat circular case of aluminium और brass with a glass top, यानी कि जो मैग्नेटिक कंपास होता है वो एक प्रकार का फ्लैट सर्कुलर बॉक्स में होता है एल्युमिनियम के या फिर ब्रास के विथ ए ग्लास टॉप, और उसके ऊपर क्या होता है एक ग्लास यानी कि शीशा होता है। और small light magnetized needle is pivot at its centre, और मैग्नेटिक कंपास के बीच में एक सुई या फिर निडल होती है इसके मध्य में। The north pole of this needle is coloured, यानी कि नॉर्थ पोल जो होता है इस सुई का उसको कलर किया जा रात कलर किया गया रहता है। The base of the case is mark with direction, यानी कि जो इसका बेस होता है वो क्या होता है, मार्क को डायरेक्शन, डायरेक्शन को मार्क करने का कार्य करता है। The north of the compass needle always points towards north, यानी कि जो north of the compass needles, यानी कि जो कंपास की जो सुई होती है वो हमेशा क्या होती है, नॉर्थ दिशा को पॉइंट करती है। Therefore by observing the direction of the needle one can be found out of the desired direction. यानी कि जब हम डायरेक्शन को ऑब्जर्व करते हैं तो needles one can find out the desired direction, तो जो सुई होती है वो हमारे डायरेक्शन को पता लगाने में मदद करती है। Thank you. Next part हम नेक्स्ट वीडियो में रीड करेंगे।